हरियाना सरकार ने लिया सीट एट से जुड़ा बड़ा फैसला दूसरे राज्यों के उमीदवारों को होगा बड़ा नुकसान आईए जानते हैं क्या है पूरा मामला हरियाना सरकार ने केंद्रिय शिक्षक पातरता परिक्षा सीट एट से जुड़ा एक बड़ा फैसला लिया है स्कोल शिक्षा विभाग ने सीट एट को हरियाना शिक्षक पातरता परिक्षा एच एट और राज्य शिक्षक पातरता परिक्षा एस एट के समान दी गई मानेता को वापस ले लिया अब सी टैट से पास हुए दूसरे राज्यों के उमीदवार हरियाना में नहीं बन पाएंगे शिक्षक शिक्षा विभाग के अतरिक मुख्य सचेव डॉक्टर महावेर सिंग ने सादेश को जारी किया है आपको बता दें कि पिछले साल हरियाना सरकार ने खुल कर विरोध किया था उनका ये कहना था कि जो यूवा दूसरी राज्यों से आये हैं उनकी सीधी भरती सी टैट की बज़े से हो जाएगी और एज टैट पास करने बाले हरियाना के यूवाओं का सीधे तोर पर नुकसान होगा और यही करण है कि उनका हक मारा जाएगा हरियान में टीजिटी के 7,421 पदों पर भरती अब शुरू होगी शिशा विवाग ने हरियाना करमचारी चेना आयोग को मांग पत्र भेज दिया है प्रदेश सरकार द्वारा सीट एट की मानेता वापस लेने के बाद अब सीट एट पास यूवाप्रदेश में प्रात्मिक शिक्षक वेटरेंड ग्रजुएट टीचर टीजिटी के पदों के लिए आवेदन नहीं कर सकेंगे